नमस्कार दोस्तों, कक्षा दसवीं के गणित का माॅडल पेपर आ चुका है। इनफैक्ट लगभग सभी सब्जेक्ट का धीरे धीरे आ चुका है। तो 2023 में किस प्रकार से परीक्षा पैटर्न होगा और कैसा पेपर आएगा वो सारी चीज़ें हम बात करेंगे। और जैसा मैं बता रहा हूँ बिल्कुल आपको वैसा करना है। मैं माॅडल पेपर को हल करवा दे रहा हूँ। इसी प्रकार कक्षा दसवीं का पेपर आएगा और और भी माॅडल पेपर का वीडियो चैनल पर आ चुका है, तो जाकर देखिए। तो क्या पैटर्न बदल गया है मैं उसको बता देता हूँ। आपको इसमें 20 बहुविकल्पी प्रश्न दिया जाएगा। कितना? 20 बहुविकल्पी प्रश्न दिया जाएगा, जो कि पहले नहीं दिया जाता था। आपको एक ओ एम आर सीट दी जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ओ एम आर सीट आपको दी जाएगी। वहाँ पे आपको भरना है और भर के एक घंटे में दे देना है हल करके। चीज़ों का आगे पेपर आपसे लिया जाएगा, यानी कि बहुविकल्पी के वेटेज को बढ़ाया गया है, तो बहुविकल्पी प्रश्नों को आपको ज़्यादा से ज़्यादा हल करना है। इसमें 20 बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं, मैं उसको हल करा देता हूँ। तो पहला प्रश्न हमसे बोल रहा है कि एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव होता है। एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव शांत होता है। ठीक, ये हो जाएगा आपका सही आंसर। अगर मैं इसको हल करा के कैसे शांत होता है तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपको बहुविकल्पी में ऐसे पूछा जाएगा, सीधे आपको शांत याद करना है, शांत आपको लगा देना है। इसको हल कराना मतलब बेकार होगा, क्योंकि ये वैसे भी थ्योरेटिकल है। आगे जो चीज़ें हल कराई जाएंगी मैं उसको हल करके बताऊंगा। अब यहाँ पे आते हैं दूसरा प्रश्न, एक शून्येतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल। ध्यान से पढ़िए, एक शून्येतर परिमेय संख्या और एक परिमेय संख्या का गुणनफल सदैव अपरिमेय होता है, सदैव अपरिमेय होता है। तो ये सही ऑप्शन हो जाएगा। अब आइए अगला देखते हैं। अब अगला हमसे बोल रहा है रेखाओं यक्स बराबर जीरो और दो यक्स प्लस तीन वाई, यहाँ पे आप देखिए रेखाओं यक्स बराबर जीरो और दो यक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह का प्रतिच्छेद बिंदु है। तो प्रतिच्छेद बिंदु के लिए हमें दोनों समीकरणों को हल करना है। यहाँ पे यक्स बराबर जीरो दिया गया है, यक्स बराबर जीरो, अगर इसी का मान हम इस वाले समीकरण में रख दें तो हमको प्रतिच्छेद बिंदु मिल जाएगा। कैसे मिलेगा? यक्स बराबर जीरो यहाँ पर रखिए तो ये हो जाएगा दो और यहाँ पर रखिए जीरो और प्लस तीन वाई बराबर बारह, ये तो पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। ठीक, और ये बचेगा तीन वाई बराबर बारह, तो वाई को उस वाई के टर्म में इसको ले जाएंगे, तीन नीचे आएगा बारह के, बन जाएगा चार, तीन चौक बारह, तो वाई का मान चार आ गया और यक्स का मान हमने रखा था जीरो। ठीक, तो बनेगा क्या जीरो चार, ये हो जाएगा आपका सही आंसर दूसरा जीरो चार। हमने यक्स बराबर जीरो इसमें रखा तो वाई का मान चार मिल गया, तो इसका प्रतिच्छेद बिंदु जीरो चार बन जाएगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं।
देखिए, वह सबसे बड़ी संख्या, वह सबसे बड़ी संख्या जिससे सत्तर और 125 को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पाँच और आठ प्राप्त होता है। देखो, बहुत लोग इसको समीकरण से करवाएंगे, लेकिन मैं आपको सिंपल बताता हूँ कि आपको भाग दे के देख लेना, भाग देने में ज़्यादा समय नहीं जाएगा। मैं सिंपल सबसे पहला ही लेता हूँ तेरह। अब तेरह का भाग सत्तर में दीजिए, अगर शेष अगर शेषफल पाँच आ जाता है तो समझ लो ये सही है। और उसके बाद तेरह से ही भाग एक सौ पच्चीस में दो, अगर शेषफल आठ आ जाता है तो बिल्कुल सही है। तो चलिए देखते हैं, हमने सत्तर में भाग दिया तेरह का, तो यहाँ पे सत्तर लिख देते हैं, यहाँ पे तेरह से भाग देते हैं, पचे पैंसठ, और यहाँ पे घटा लेंगे तो आ जाएगा पाँच। तो पहला केस तो बन गया पाँच शेषफल आ रहा है। अब देखिए, तो अब हम तेरह का भाग एक सौ पच्चीस में देंगे, अगर शेषफल आठ आ जाता है तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो चलिए तेरह का भाग एक सौ पच्चीस में देते हैं, तो एक सौ पच्चीस में भाग दिए तो क्या आया, तेरह पचे पैंसठ, तेरह छः अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अट्ठे एक सौ चार, तेरह नवैया एक सौ सत्रह, ठीक, तेरह नवैया एक सौ सत्रह, आप घटाओगे तो आठ आएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा सही ऑप्शन तेरह। सिंपल आपको भाग दे के ही देख लेना है, तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे ये बोल रहा है समीकरण दो एक्स प्लस ए वाई बराबर एक, तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर सात का कोई भी हल नहीं होगा। अगर कोई भी हल नहीं होता है तो इसका कंडीशन क्या होता है, A one upon A two बराबर बी वन अपान, एक minute, B one upon B two sorry is not equal to C one upon C one upon C two, ठीक। तो ये हो जाएगा। हम इसका काम तो हमें नहीं है, हमें ये दोनों लेकर अपना सॉल्व करना है। तो मैं लूँगा A one upon A two upon A two, यहाँ पे ए वन है दो, यहाँ पे ए वन है दो, तो ए वन दो अपान ए टू क्या है तीन, यहाँ पे आप देख लीजिए तीन। अब बराबर बी वन क्या है यहाँ पे ए, और और यहाँ पे बी बी टू क्या है माइनस पाँच, ध्यान दीजिए माइनस पाँच लीजिएगा। अब इसके बाद यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा थ्री ए बराबर माइनस दस, ओके। उसके बाद ए बराबर हो जाएगा माइनस दस बटे, सॉरी यहाँ लिख देता हूँ मैं माइनस दस बटे तीन, आप समझ गए, माइनस दस बटे तीन यहाँ पे आपका तीसरा आंसर हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं। द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब देखो इसका सिंपली पहले तुम विविक्तकर का बात हो रहा है तो पहले विविक्तकर निकाल लेते हैं। विविक्तकर मतलब डी बराबर B square minus four A C, तो बी यहाँ पे क्या है माइनस चार है, तो इसका स्क्वायर कर देंगे तो आ जाएगा सोलह, और minus four A C four और ए क्या है दो, तो मतलब चार दूना आठ, और सी क्या है तीन, तो चार दूना आठ तिरिक चौबीस, और ये हो जाएगा माइनस आठ। विविक्तकर निगेटिव आ रहा है।
यानी कि दिए गए समीकरणों का विविक्तकर शून्य से कम है, बिल्कुल सही बात है, माइनस में आ रहा है, और समीकरण के मूल वास्तविक नहीं है, बिल्कुल अगर निगेटिव में आ जाता है विविक्तकर तो मूल वास्तविक नहीं होते, दोनों सही है। अब आइए देखते हैं हमारा कौन सा ऑप्शन सही है। तो ये हो जाएगा पहला ऑप्शन जिसमें बोल रहा है कि ए और बी दोनों सही है।